नमस्कार दोस्तों आप ये गायत्री मंत्र के बारे में तो जरूर सुना होगा गायत्री मंत्र जिसका उचारा हम कभी भी किसी भी समय पर कर सकते हैं वैसे तो सभी मंत्रों कोई ना कोई उचार जरूर होता है कोई भी मंत्र ऐसा नहीं होता कि आपको फायदा नहीं करता लेकिन उसके करने के लिए आपके बास समय होना चाहिए इंसान मंत्र को अपनी जीवा पर तो रखता है लेकिन कभे भी मांसिक तोर पर उसे समझता रही है उसमें से है गायत्री मंत्र गायत्री मंत्र का उच्चारण हम कभी भी कर सकते हैं लेकिन गायत्री मंत्र का उच्चारण यदि हम सुर्याज से पहले करते हैं तो उसके बहुत ज़्यादा benefit है वैसे गायत्री मंत्र सभी जाते हैं आपको उसी के बारे में बता रही हूं कि गायत्री मंत्र के क्या फायद है जो गायत्री मंत्र हमारे कुछ शादों से मिलकर बना है जैसे कि ओम, भूर, भूस, सह, तस, सवी, तूर, वरे, नियो, भर्गो गायत्री मंत्र का उचारण करते हैं यानि आप माला के साथ तरजनी उंगली को फेरते हुए गायत्री मंत्र का उचारण करते हैं तो उसके भी आपके जीवन में बहुत अच्छे फायदे होते हैं गायत्री मंत्र का उचारण करते समय यह देखना जरूरी नहीं है कि क्या स आप दिन के 24 घंटे में कभी भी गायतरी मंत्र का उचारण कर सकते हैं क्योंकि गायतरी मंत्र का उचारण करने से आपकी जीवा पर हमेंसा भगवान का नाम रहता है और भगवान गे कृपा भी रहती है वैसे तो गायतरी मंत्र के इलावा आप ओम बोलते हैं जैसे ही हम कभी मंत्र का उच्चारण करते हैं तो उससे पहले हमें ओम बोलना चाहिए और उसके बाद ही किसी भी मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। करने से उसमें जो ओम शब्द मिलकर बनता है वह शब्द हमारी ज्ञान और मासिक तोर को हमेशा समेट के रखता है हमें एक किंडर बिंदू बजाता है और उसके इंडर बिंदू पर यदि हम धान रखकर किसी भी मंत्र का उच्छारण करते हैं तो वह आपके जीवन में हर सम समस्या का समादान देता है जैसे कि आपके घर में कोई लड़की है जिसकी शादी नहीं हो रही है तो उसके रिए यदि वह गायते मंत्र का उच्छारण करती है तो उसकी शादी समय पर हो जाती है कभी ऐसा भी होता है कि आपके शादी होते होते टल जाती है कि आपके जाएंगी गायत्री मंत्र का उच्छारण आप दिन में तीन बार कर सकते हैं क्योंकि गायत्री मंत्र के शक्तों में इतनी शक्ति होती है कि वह आपके जीवन के सारे सितारे यानि कि गिरहों की इस्तिती को सुधार सकते हैं तो यह है गायत्री मंत्र के उच्छारण के कर दो